यह अगर आप online classes लगाते हो आपके लिए मैं laptop बताऊंगा चोकि बहुत तगड़े होने वाले हैं तो सी भी बात करते हैं number 4 की अप normally easily कर सकोगे प्लस अगर आपको office work के लिए चाहिए student ओ पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए best deal होने वाले है अगर आपने offline काम करना है जा classes बरहा लगानी है अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए बहुत अगड़े होने वाले हैं प्लस अगर आपने ऐसा creator काम करना आ या कोडिंग करने है उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्ट्वर भी यूज करना है आप इसली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीधा नमबर फो की नमबर फो की बात करें नमबर फो पर मैंने रखा है मैं नोटबुक होरीजन को अगर इस लैपटाप की बात करो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वह बहुत जादा इसको सूट करता है प्लस एम मैं ब्रेंड है प्लस अगर आपको क जाता हो अगर आपने वीडियो एक्टिंग करना है वीडियो काम करना है प्लस अगर आप गीमिंग वगारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो विकर्स आपको ग्राफिक कार्ण की बात करूँ आपको 14-inch Full HD Play Display मिल जादी जो की Anti-Glade Display प्रोसेसर की बात करों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जादी प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जादी ग्राफिक कार्ण की बात करूँ आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है MI Notebook Horizon के अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ ये देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो की सच में एक minus point आजाता है तो आप देख लेना अगर आपको ये laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते है अगर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलब सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आ आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करू number 3 पर यार मैंने रखा Acer Aspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चा डिस्प्ले मिल जाती है जो की आई-पैस पैनल डिस्प्ले प्रसेसर की बातों को आई-फाइफ 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो न तो उसको यार आदा गंटा 40 minute ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data अगरा ज्यादा ट्रांसफ करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड है जीफो MX 350 देखने को मिल जाएगा तो यह में आपको बता दिये अगर मैं स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है बही आपको 45000 के बजट से लेके 50,000 के बजट तक यह करने ऑफिस बर के लिए चाहिए है स्टोटों पढ़ते हो अगर ब्रोग्रामिंग करने है और सकती है निंभी चंस को अतरी करना चाहते हो आप के लिएख पूछने वाला अगर आप कुछ भी पूछने जाते हो comment section में comment कर सकते हैं जा मैं रूजे Instagram पर मैं से ही कर सकते हैं यार मैंने link वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभी बात करते है number two की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number two and number one को दोनों को मैंने combine कर दिया तो मैं आपको बता देता हूँ दो laptop के बारे में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले में आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal होगता है बट अग अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है video acting करना है आपके लिए best होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं कल तो बोली लगा था आपके लिए best हो सकता है Acer Nitro 5 आप जा सकते हो Acer Nitro 5 की और वो बातों को 15.16 full HD display मिल जाती जो की 16 refresh rate के साथ आती तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज को आप दियान में रखना processor की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है upper grade आप कर सकते हो 32GB दक प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 16504GB मिल जाता उप्रेणी देखने को मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिलेगा battery की बात करूं आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है price की बात करूं इसका price आपको 50,000 से लेके 54,000 के बड़र में इस सरी स्पायर 7 देखने को मिल जाएगा तो अभी बात करते हैं इस सरी नीट्रोफाइब की तो डिस्प्ले की बातों को 50.16 फ्लस प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्यर के साथ आती है आप पर सासर की बात करूं इसमें भी आपको प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के बजड़ में इस सरी नीट्रोफाइब देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको दोनों ही लैप्टॉप के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैप्टॉप बताए उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो य ना आपके लिए पॉफेट डील हो सकता है अगर मतलब अगर आपका पचास थाजार से भी कम है तो इस सरी इस प्राइज में इस सर बहुत तगड़ा भी अगर आपका बजट तीस थाजार होता तो मैं आपको लिनोवो लैप्टॉप के और जाने को कहता विकॉज उतने प् प्रोग्रामिंग करनीया, कोडिंग करनीया, जगर आपने as a creator काम करना, जए कोई भी लोड़ेड फाल पे काम करना, आप सब department के लिए जो मैंने आपको, laptop हो बहुँत अग्रे होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है प्रिकहतम अगर आपको में पेच्छे लगए यार वीडियो को लाइक करताना कमेंट करताना शेयर करताना दोस्तों को बेदाना उनको भी कहा दना कि चांग गदे सब्सक्राब लाइक एंड इस्सनाग्राइस को लो फॉलो लिंक अब गार आए यारा को डिस्क्रेप्स्टिन ब्रॉक्स में देखने को मिल जाएगा उसको जाट गोलना मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ तेंक्यू